आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप लोगों ने उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे तो आप लोगों को मालूम होगा कि जो आपकी रिपोर्ट आती है, जो आपके इंडेक्स आते हैं, जिन्हें आप सूचकांक के नाम से जानते हैं, इनसे आपकी परीक्षाओं में हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की बात कर लीजिए, स्टेट PCS में U P P C S, Bihar P C S, Chhattisgarh, Rajasthan, M P, या आप देखते हैं कि सेंट्रल लेवल के तमाम एग्जाम होते हैं, S S C, bank, railway, या आप देखते होंगे कि आपके स्टेट लेवल पर भी होते हैं, शिक्षक भर्तियां, कांस्टेबल, दरोगा, पटवारी के लिए, जेल पहरे के लिए, तो इन सब में आते रहते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। तो एक सामान्य जानकारी इसके बारे में याद रखा करिएगा। अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा, U N D P के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है, जिसे आप लोग मानव विकास सूचकांक के नाम से जानते हैं, एच डी आई के नाम से जानते हैं, और इसमें हमें एक सौ बत्तीसवां स्थान मिला है। टोटल एक सौ इक्यानवे देश इसमें शामिल किए गए हैं। और पिछले साल यानी कि दो हज़ार बीस की अगर हम लोग रिपोर्ट देखें तो उसमें हमारा नंबर एक सौ इकतीसवां था, अब की बार हमारा एक सौ बत्तीसवां है। इसे आप लोग इस तरह से समझिएगा, मान लीजिए आपकी क्लास में एक सौ इक्यानवे बच्चे बैठे हों और उसमें से आपका नंबर एक सौ बत्तीसवां आता है, तो आप लोग क्या कहेंगे, आपकी अच्छी स्थिति है या आपकी बुरी स्थिति है? तो स्वाभाविक सी बात है कि बुरी स्थिति है। तो वही हमारे भारत की स्थिति इसमें बनी हुई है। एक बार अपने पड़ोसी देशों को देख लीजिए। देखिए एशिया में हमारा प्यारा भारत है, ये आपको पृथ्वी पर, ये आप देखिए श्रीलंका हो गया आपका, म्यांमार, बांग्लादेश आपको देखने को मिलेगा, यहाँ भूटान है, नेपाल है, चाइना है, पाकिस्तान है और अफगानिस्तान आपको देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इस रिपोर्ट में देखें तो आप देखेंगे मानव विकास रिपोर्ट दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस में के अनुसार मानव विकास सूचकांक एच डी आई में भारत की रैंक वर्ष दो हज़ार बीस के एक सौ बत्तीस हो गई है। और आप देखेंगे कोविड नाइन्टीन महामारी के मद्देनजर एच डी आई स्कोर में वैश्विक गिरावट के अनुरूप देखने को आपको मिलेगी। और टॉप पर आप देखेंगे तो स्वाभाविक सी बात है, आप सभी जानते हैं कि स्विट्जरलैंड हो गया, नॉर्वे हो गया, आइसलैंड हो गया, हांगकांग हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया। और नीचे से टॉप अगर हम लोग देखें तो साउथ कोरिया आप लोगों को, माफ करिए, साउथ सूडान देखने को मिलता है। तो आप लोग टॉप पर जो रहता है उसे याद रखा करिएगा और नीचे से टॉप कौन कर रहा है उसे याद रखा करिएगा, और भारत की और भारत के पड़ोसियों की क्या स्थिति है उसे याद रखा करिएगा, और इसे जारी कौन करता है उसे भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और एक सौ नब्बेवें स्थान पर आप देखेंगे चाड आपको देखने को मिलेगा। तो पहले पर आपका स्विट्जरलैंड और सबसे नीचे साउथ सूडान देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम लोग अपने पड़ोसियों की बात करें, श्रीलंका आपका तिहत्तरवें नंबर पर है, चाइना आपका उन्यासीवें नंबर पर है। भूटान आप देखेंगे एक सौ सत्ताईसवें स्थान पर है और आपका बांग्लादेश एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। नेपाल आप देखेंगे एक सौ तैंतालीसवें स्थान पर है। पाकिस्तान एक सौ इकसठवें स्थान पर है। अब आप देखिए, कई लोग कहेंगे कि पाकिस्तान से और नेपाल से तो हमारी स्थिति ठीक है, लेकिन मेरा मानना है कि अगर आप देखिए कि तुलना करनी ही है आपको तो चाइना से करिए ना। अब पाकिस्तान की क्या औकात है, पाकिस्तान से हम क्यों करें अपनी तुलना? मतलब कमजोर से बुरे स्थिति में है उससे तुलना क्यों करें? अगर करनी है तो अच्छे से करेंगे हम लोग। मानव विकास रिपोर्ट, तो मानव विकास रिपोर्ट वर्ष उन्नीस सौ नब्बे से जारी की जाती है और जिसे मानव विकास दृष्टिकोण के माध्यम से विभिन्न विषयों का पता लगाया है। और यह मानव विकास रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र कार्यक्रम विकास कार्यक्रम U N D P के द्वारा विकसित की जाती है। अगर आपकी इससे U N D P के बारे में बात करें तो बाईस नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यू एस ए में आप लोगों को इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इसका लक्ष्य देखें तो लक्ष्य अवसरों, विकल्पों और स्वतंत्रता के विस्तार में योगदान करना है। और मानव विकास रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस बाईस की थीम अनिश्चित समय अनसुलझा जीवन परिवर्तन में एक दुनिया में हमारे भविष्य को आकार देना, इसकी थीम रही है इस बार की। और आप देखिएगा इसकी थीम भी आप लोग याद रखा करिएगा, कई बार थीम से भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। मानव विकास सूचकांक एक समग्र सूचकांक है जो चार संकेतकों को ध्यान में रखते हुए मानव विकास में औसत उपलब्धि को मापता है। ये चार आप लोग क्या स्तंभ एक इसके कह लीजिए, आधार कह लीजिए, संकेतक कह लीजिए, इन्हें भी याद रखिएगा, कई बार प्रीलिम्स में पूछ लेता है। जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, सतत विकास लक्ष्य एस डी जी आप लोग पढ़े हैं तो उसमें तीन ए आप देखिए तीसरा लक्ष्य है। स्कूली शिक्षा के अपेक्षित वर्ष सतत विकास लक्ष्य चार दशमलव तीन को, स्कूली शिक्षा के औसत वर्ष सतत विकास लक्ष्य चार दशमलव चार, सकल राष्ट्रीय आय और इसमें सतत विकास लक्ष्य आठ दशमलव पाँच आपको देखने को मिलेगा। अगर रिपोर्ट की मुख्य विशेषताएं अगर आप देखें तो हम देखेंगे कि वैश्विक नब्बे परसेंट देशों ने वर्ष दो हज़ार बीस या वर्ष दो हज़ार इक्कीस में अपने मानव विकास सूचकांक मूल्य में कमी दर्ज की है, जो सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति की दिशा में प्रगति को उलट देता है। जीवन प्रत्याशा में गिरावट, मानव विकास सूचकांक की गिरावट में एक बड़ा योगदान जीवन प्रत्याशा में वैश्विक गिरावट है, जो दो हज़ार उन्नीस के बहत्तर दशमलव आठ वर्ष से घटकर आप देखेंगे दो हज़ार इक्कीस में इकहत्तर दशमलव चार वर्ष रह गया है। अब आप कहेंगे कि कोई तो सौ साल एक सौ दस साल जीता है, कोई आप देखते हैं कि बीस साल में खत्म हो जाता है, तो ये औसत निकाला जाता है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। सभी की एक तरह से औसत निकाला जाता है। भारतीय परिप्रेक्ष्य में अगर आप देखें तो मानव विकास सूचकांक भारत का H D I मूल वर्ष दो हज़ार इक्कीस में जीरो दशमलव छः तीन तीन था, जो वैश्विक औसत का जीरो दशमलव सात तीन दो से कम था। वर्ष दो हज़ार बीस में भी भारत ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस के पूर्व कोविड स्तर जीरो दशमलव छः सौ पैंतालीस की तुलना में अपने एच डी I मूल्य छः जीरो दशमलव छः सौ बयालीस में गिरावट दर्ज की है। और आप देखेंगे जीवन प्रत्याशा दो हज़ार इक्कीस में जन्म के समय भारत की जीवन प्रत्याशा सड़सठ दशमलव दो वर्ष रखी दर्ज की गई थी। स्कूली शिक्षा की बात करें तो स्कूली शिक्षा की अपेक्षित वर्ष ग्यारह दशमलव नौ वर्ष, स्कूली शिक्षा की औसत वर्ष छह दशमलव सात वर्ष रखी। सकल राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय छह हज़ार पाँच सौ नब्बे अमेरिकी डॉलर थी। और याद रखिए ये भी आप देखिए प्रति व्यक्ति आय भी निकाली जाती है तो औसत निकाली जाती है, क्योंकि आप देखते हैं कि कई लोगों की करोड़ों में आय होती है महीने की, और कई लोगों की आप देखते हैं कि महीने की आप देखिए कि दो हज़ार रुपये नहीं है, तो उसकी भी औसत निकाली जाती है और इसीलिए असमानता देखी जाती है। लैंगिक समानता असमानता सूचकांक, लैंगिक असमानता सूचकांक में भारत एक सौ बाईसवें स्थान पर आपको देखने को मिलेगा। और मनुष्य जलवायु मनुष्य जलवायु परिवर्तन के लिए तैयार नहीं है। इसमें कहा गया है कि हाल के वर्षों में एंथ्रोपोसिन के कारण आग और तूफान अन्य ग्रह स्तर के परिवर्तनों से जैसे जलवायु संकटों के लिए मानव तैयार नहीं है। कीड़ों की संख्या में गिरावट देखी गई है। आप देखेंगे कि कीड़ों परा परागकों की कमी के कारण मानवों को बड़े पैमाने पर खाद्य और अन्य कृषि उत्पादों के उत्पादन में चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। पहले आप देखते होंगे कि तितलियां आप लोग देखते होंगे कि जो फसल होती थी उस पर दिखाई देती थी, उससे फसलों को आप देखिए फायदा होता था, उनमें भी कमी देखने की को मिल रही, उस पर भी आप देखिए जलवायु का प्रभाव पड़ रहा है। और कीट अपनी विविधता, पारिस्थितिकी भूमिका, कृषि और मानव स्वास्थ्य एवं प्राकृतिक संसाधनों पर प्रभाव के कारण महत्वपूर्ण है। वे सभी स्थलीय पारिस्थितिक तंत्रों के लिए जैविक आधार बनाते हैं। आगे वे पोषक तत्वों का चक्रण करते हैं और पौधों को परागित करते हैं, बीजों का प्रसार करते हैं, मृदा की संरचना और उर्वरकता को बनाए रखते हैं, अन्य जीवों की आबादी को नियंत्रित करते हैं और अन्य जीवों के लिए प्रमुख खाद्य स्रोत भी प्रदान करते हैं। अब आप देखते हैं केंचुए को देख लीजिए, पहले बरसात होती थी आप देखते थे कि चारों तरफ केंचुए केंचुए दिखाई देते थे। अब आप देखिए क्या स्थिति बनी हुई है और आप देखिए कि अच्छा खाद का काम करते हैं केंचुए फसल के लिए। माइक्रोप्लास्टिक खतरा, प्लास्टिक अब हर जगह समुद्र में देश के आकार के कूड़े के ढेर में है और संरक्षित जंगलों और पहाड़ों में फैल चुका है, तो ये भी का एक तरह से मुसीबत का आप देखिए समस्या बनी हुई है। और प्लास्टिक पर आप देखिए प्रतिबंध भी लगाए जा रहे हैं, फिर भी सक्सेस नहीं हो रहे हैं, सफल नहीं हो पा रहे हैं। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी रखिएगा। और आप लोग मुख्य परीक्षा में आंसर लिखते हैं तब भी आप देखिए यहाँ ये आंकड़े आप लोग वहाँ उपयोग कर सकते हैं, या आप निबंध लिख रहे हैं तो वहाँ भी ये आंकड़े उपयोग हो सकते हैं। चलिए, तो इस तरह की रिपोर्टों के बारे में एक सामान्य जानकारी देखते रहा करिएगा और एक न्यूज़पेपर कम से कम फॉलो करते रहना चाहिए मुझे लगता है, उससे भी आप काफ़ी जानकारी इकट्ठी करते रहते हैं।